दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको Realme से related एक ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूँ जो की काफी जाता important है और दोस्तो हम जिस सेटिंग्स के बारे में बात करने वाले हैं वो इंटरनेट से related है तो चली दोस्तो आज का वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि वो कौन सी ऐसी सेटिंग्स है जिसे आप अपने डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं So, hello guys मेरे डाम है साजी सैफी और मेरे चैनल टेकनिकल सैफी है मैं आप सभी का तही दिल से welcome करता हूँ दोस्तो आज किस वीडियो में हम जिस सीक्रेट सैटिंग के बारे हम बात करने वाले हैं उसके लिए आपको simply करना क्या है फोन की सेटिंग्स माना है और फोन की सेटिंग्स माने के बाद आपको SIM card और mobile data का एक option देखने को मिलेगा अब आपको करना क्या है इसको select करना है और इसको select करने के बाद आपको नीचे आना है data users के अंदर जैसे दो सूप data uses के अंदर आते हैं तो यहां आपको एक option देखने को मिलता है network permissions का अब दोस्तों आपको करना क्या है इस पर click करना है and जैसी दोस्तों आप इस पर click करते हैं तो click करने के बाद यहाँ थोड़ी सी loading होगी और loading होने के बाद दोस्तों आपके phone के अंदर जितनी भी third party applications है या जितनी भी आपके phone के अंदर application वगरा हैं उन सभी की list आपको देखने को मिल जाएगी तो चली दोस्तों अब मैं आपको पहले बता जिता हूँ कि हम जिस settings के बारे में बात करने वाले हैं वो क्या है अब दोस्तों आपको मैं बता दूँ कभी कभी ऐसा होता है कि हम काफी सारी third party application को अपने phone के अंदर install कर लेते हैं और काफी सारे software ऐसे होते हैं जिनका हम pro version लगैं और हमारे phone के अंदर वो अच्छे से work नहीं करते हैं तो दोस्तों हम हमेशा यह चाहते हैं कि जो crack version हमने अपने phone के अंदर install किया है वो अच्छे से work करता रहे है तो दोस्तों इसके लिए आपको simply करना क्या होगा? कि आपने जिस application का भी crack version अपने phone के अंदर install किया है आपको उसके internet connection को background से बंद करना होगा जैसे कि for example के लिए चलिए हम यहाँ पर airtel की application को लेते हैं और जैसी दोस्तों आप इस पर click करते हैं तो click करने के बाद यहाँ आपको चार option देखने को मिलते हैं अगर आप second वाले option को select करते हैं तो केबल आपकी जो application है वो wifi के connection को ही use करेगी कहने का मतलब जब आपका phone जो है wifi से connect होगा तब ही वो internet को access कर सकती है अगर आप mobile data के connection को choose करते हैं तो केबल mobile data से ही वो application चलेगी अगर सबसे last वाले features की बात की जाए तो यही हमारे लिए सबसे लगा important है जब हम किसी भी crack या pro version application को अपने phone के अंदर use करते हैं जैसा कि for example के लिए जब आप अपने realme के phones के अंदर किसी themes को install करते हैं जब भी आपके theme को internet का connection मिलता है तो वो expire हो जाता है जैसा कि आपने देखा भी होगा 5 minute का trial version आता है वो इसी internet की वज़े से ही आता है क्योंकि दोस्तो उस themes को internet का connection मिल जाता है तो दोस्तो आपको simply करना क्या है जिस application को भी आपको internet की permission नहीं देनी है आपको simply करना क्या है उस application को select करना है और select करने के बाद आपको disabled network का option है आपको इसे यहां से select कर देना है और जैसी दोस्तो आप देखें यहाँ पर जो मेरी Airtel की application है वहाँ पर disabled network का एक option मैंने select कर दिया है और दोस्तो इस application के उपर आपको यही show होगा अब दोस्तो अगर मैं Airtel की इस application को use कर दा हूँ तो मेरे phone के अंदर यह application अच्छे से नहीं चलेगी क्योंकि इसको internet connection नहीं मिलेगा ना ही यह wifi से चलेगी और ना ही यह mobile data से चलेगी तो दोस्तो इन सबी settings का आप अपनी मरजी से और अपनी ज़रुवत के हिसाब से काफी अच्छे से use कर सकते हैं और यह काफी अच्छी settings है और यह काफी ज़ता use होती है काफी सारे conditions में तो खेर दोस्तो आप मुझे comment कर बताए कि आपको यह video कैसा लगा और आपको यह settings कैसी लगी कि दोस्तो आपको लगता है कि आप इस settings को कभी use करेंगे या नहीं करेंगे यह सारी बाते आप मुझे comment करके बता सकते हैं तो खेर दोस्तो फलाल इस video में सरफ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको यह video पसंद आया होगा अगर आपको यह video पसंद आया है तो प्लीज आप इस video को लाइक कीज़े शेयर कीज़े और साथी सा चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कोल ना भूला तो चलिए फलाले इस video को finish करते हैं और मिलते हैं ऐसी एक और मजदार वीडियो के साथ